सब्सक्राइब करे टेक्निकल सूरज को और दबाए बैल आइकन और पाए हमारी लेटिस टेक्नोलोजी से रेलेटिड वीडियो सबसे पहले आपके साथ भी कई वार ऐसा हुआ होगा कि आपका कोई डाटा या कोई वीडियो या कोई फोटो गलती से डिलीड हो गई होगी और बाद में आप अफसोस कर रहे होंगे कि यार यह मैंने क्या किया अब यह फोटो डिलीड होगे या मुझे इस फोटो या वीडियो या कोई की डॉक्यमेंट को वापिछ लेना तो कैसे लेंगे दोस्तों आज की वीडियो आपको यही बताने वाला हो तो जारा जानने के लिए वीडियो के साथ शुरू से लेकर अकरी तक बने रहेगा तो चलिए शुरू करते हैं तो नमर श्कार दोस्तों मेरे नाम सुरूज कमार और कोई भी डाटा या कोई भी डॉक्यमेंट या कोई भी फोटो डिलीड हो गई है तो आपको टैंसर लेनी के अब बिल्कुल भी जुरूत नहीं है क्योंकि आज जो मैं आपको तरीका बता रहा हूँ वह आप अपने एंडुड स्मार्टफोन की मदद से किसी भी डिलीड हु आपको छे ओप्शन देखने को मिलेंगे पहला ओप्शन है फोटो एंड वीडियो रिकवरी, स्मस रिकवरी, कॉंटैक रिकवरी, वाट्साब रिकवरी एंड आपको लाश्ट मार्टफोन मिलता है अदर रिकवरी सॉलूशन अब दोस्तों माल लीजिए कि आपका खोई फ यहां पे आपकी जितनी फोटो डिलीट हुई थी, आप उसको बैक अप कर सकते हो, अब माली जी आपको जो फोटो डिलीट हुई थी, वो मिल चुकी है, तो simply इसको select करें, जैसे आपकी selection पूरी हो जाएगी उसके बाद यहाँ पर एक option देखने को मिलना होगा जिसका नाम है recover तो simply recover पर क्लिक कर देए अब दोस्तों यहाँ पर लिखावा आच चुका है कि आपकी जो photos delete हो गई थी वो recover हो चुकी है उसके बाद अब माल लेजिए कि अब आपके उसको पर क्लिक करें और यहाँ पर जैसे आप video वाले option पर क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पर आपकी जितनी video delete होई थी वो यहाँ शो कर जाएगी उसके वाँ simply select करें recover बटन पर क्लिक करें और i button पर क्लिक करें तो आपकी photo और video दोनों देखने को मिल जाएगी यहाँ पर आपको और अच्छे लगी होगी वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक करना न बूले शेर करना न बूले और साथे साथ कमेंट करके जुरू बताएगा कि क्या आपका कोई ऐसा data delete हुआ था जो recover हो गया है इस application के मदद से और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल क सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें उसके बाद वैल एक अंद वाए तो चले जोस्तों अब मिलते हैं कल सो नमस्कार वावे और सलामत रहें